हेलो फ्रेंट्स आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल प्लांट लवारानीता में फ्रेंट्स ये मेरे गोल लौकी की बेल है और मैं आज आप से शेयर करने वाली हूँ इन बेलों पे थ्रीजे कटिंग तो फ्रेंट्स सबसे पहले मैं बता दूँ कि ये जो मैं वेजटेबल ग्रो कर रही हूँ ये मैं भी तीसरी बार कर रही हूँ जब मैंने पहली बार ग्रो करी थी तब मैंने थ्रीजे कटिंग नहीं की थी तब भी सबजी अच्छी लगी थी और तब मैं जानती भी नहीं थी 3G cutting कैसे करनी है यह मैं आज आपको बताऊंगी तो जब आपकी बेल इतनी बड़ी हो जाए कि उस पे 10 12 पत्ते आ जाएं तब आपने जो में ब्रांच है इसकी रिप को जो है वो पिंच कर देना है इसमें जो है चार बेल लगी है यह चार जो है में ब्रांचे निकल देना है और पांच पत्ती के बाद जो दो ब्रांचे है वो स्लेक्ट करके आपने उनको इतना ही बढ़ने देना है जितनी आपने पहले अखी मतलब दस से बारा पत्ती उस पे आ जाएं तो फिर से उसे पिंच करना है और जब उस पे आ जाएं उस पे दो ब्रांचे आएंगी उनको फिर उतना ही बढ़ा गर के फिर पिंच करना है तो इस पे जो हैं दो-दो बेल आना शुरू हो जाएंगी और उसके बाद में फ्रेंज जो है करेली की बेल है तो ये सबसे पहले बड़ी हुई थी तो मैंने इसकी पिंचिंग पहले कर दिया इसकी पिंचिंग दो बार हो चुकी है मतलब यह मैंने पहली पिंचिंग की थी यह देखिए यहां से की थी तो इसके यह देखिए बगल से दो ब्राँच निकली है एक यह है और एक दूसरी तरफ यह है तो फ्रेंट्स यह जो दो निकली है इनको भी मैंने पिंच कर दिया है तो यह देखिए मैं आपको दिखाती ह फिर से पिंच करना है, उसके बाद इस पे कोई पिंचिंग नहीं होगी, इस बेल को ऐसे ही बढ़ने दिना है, तो काफी अच्छी फ्रूटिंग करते हैं फिर, और प्लांट भी बुशी हो जाता है, तो ये जो लंबी वाली लोकी है, वो है, और अभी इसकी पिंचिंग नही पड़ी है भी, और इस पे भी चार से पांच बेल हैं, तो इनकी टिप को भी मैं उपर से पिंच कर दूँगी, तो पिंचिंग जो है, तीन बार होनी है, तो मैं अभी एक-एक कर रही हूँ, और फिर मैं आपको एक कॉपी में ड्रॉ करके समझाओंगी, कि बागी की पिंच करूँगी, तो फिर आप लोगों की बेल जो है, वो बड़ी हो जाएंगी, तो मैं चाहती हूँ कि आप इस चीज को ट्राइ करें, और ज्यादा से ज्यादा सबजियां भी आप भी ले सकें, तो ये फर्स्ट पिंचिंग के बाद मैं आपको ड्रॉ करके ही समझा दूँगी कि आपने सेकिंड पिंचिंग करनी है, कैसे करनी है, और थर्ड वाली कैसे करनी है, तो ये देखिए, काफी अच्छे रिजल्ट मिलते हैं उसके, तो अगर मैं इतना बेट करने लगोंगी, तो फिर लेट हो जाएगा, तो जरूर करके आप ट्राइ करें, अगर आपके पास दो प्लांट है, एक पे आप थ्रीजिंग कटिंग कीजिएगा, और एक को ऐसे छोड़ दीजिएगा, आपको फरक मिल जाएगा, तो फ्रेंस ये देखिए, मैं कॉपी पे ड्रॉ करके थोड़ा समझाने की कोशिश करती हूँ, उमीद है, आप समझ सकेंगे, तो फ्रेंस य आप से शेयर कर दिये, फिर आपने देखना है फ्रेंट, पांच पत्ती से नीचे आपने कोई भी साइड ब्रांच नहीं रखनी है, उसको हटा देना है, अगर आ रही होंगी तो, और पांच पत्ती से उपर आपने सिर्फ दो ब्रांच रखनी है, सेलेक्ट करनी है, और उन पहले की है और उनको फिर से पिंच करना है और वो उसकी थर्ड पिंचिंग होगी यह देखिए बारा पत्ती के बाद आपने पिंच करना है और पांच पत्ती से उपर ही दो जो ब्रांचें वो स्लेक्ट करनी है देखिए तीन बार ये इसकी जो है पिंचिंग हो चुकी कर दी मैंने तो अब जो थर्ड पिंचिंग करने के बाद जो दो ब्रांच आपकी निकलेंगी फ्रेंड उनको आपने कुछ नहीं करना है अभी उनको जो है बढ़ने देना है और बेल को चलने देना है फिर देखेंगे आप की बहुत अच्छे से रिजल्ट मिलेंगी काफी सारी सबजियां लगेंगी फ्रूटिंग काफी मातरा में होती है आपको हर नोड से आपको सिर्फ फ्रूटिंग दिखेगी हर नोड से और अगला मेरा वीडियो होगा फ्रेंड की जो फ्लारिंग पे की मेल फ्लार और फिमेल फ्लार में डिफ्रेंड तो जरूर मेरे चैनल के साथ बने रहीएगा फ्रेंड मैं आपको समझा दू पहली वाली को पिंच करेंगे जो निकलेंगी वो सेकिंड जेनरेशन होगी सेकिंड को पिंच करेंगे तो निकलेंगी branches वो 3rd होंगी और जब 3rd वाली को आप पिंच करेंगे तो उसकी जो side branch निकलेंगी वो 4th generation होगी तो 4th generation काफी fruiting देती है बहुत अच्छे से result मिलते है तो इस तरीके से आप please try करके देखिएगा और मतलब अच्छे result मिलेंगे आपको तो मैंने भी पिछले साल try किया था इसलिए आपसे भी share कर रही हूँ और बने रहीएगा मेरे channel के साथ नई नई वीडियो देखने के लिए तो happy gardening